सिर्ट कोशन में इसे बोल दिया इसे बोल दिया find एड़ के ऐसे बोल दिया चलो sign inवर्स साइन फॉर ठीक है तो हमने क्या रखा है आपर एंगल फॉर रखा है तो तुमने क्या किया जल्दी से ऐसे ग्राफ देखा ठीक ऐसे बनता है यह इस तरह से बनता है ऐसे यह यहां पर क्या होता है यह यहां पर कितना हो जाएगा यह टू पाई हो जाएगा तो फॉर कितना हो 4.5 हो गया इसका मतलब यह यहां से कम रहेगा तो मतलब 4 कहीं यहां पर कहीं रहने वाला है तो मतलब तुमने क्या लोकेट किया तुमने यह लोकेट किया अब तुम क्या करो यह लाइन लिख लो यह ले लैंड कैसी थी तुम देख सकते है तो यह जगा y is equals to minus x ठीक है अगर x को मैं minus pi रखता हूं तो y 0 हो जाना चाहिए तो plus pi कर दिया था इसका मतला यह open कैसे होगा यह open ऐसे हो जागा देखो minus x के जगा कितना गया 4 plus pi ठीक है और यह जो होगा इसको तुम और कैसे लिख सकते हो pi minus 4 यह आएगा minus pi by 2 और pi by 2 के बीच में आ जाएगा यह यह इसके बीच में रखना है इस विज़े से हम लोग यह सब कर रहे हैं कि समझ मा रहा हैं पर क्या कर रहा है ठीक है और ले लेते हैं चलो जैसे सेकेंड में ऐसे ले लिया साइन इनवर्स साइन चलो 17 pi by 3 बोल दिया ठीक है तो तुम मुझे बताओ 17 pi by 3 जो होगा वो क्या होगा 6 pi से तो कमी होगा चीज़े 6 pi कितना होता 18 pi by 3 होता तो हमने यह पता चल रहा है कि 6 pi से काम है तो हमने क्या कि पूरा ग्राफ बनाने की जरूत नहीं तुम यह देख लो यहां पर यह 6 pi होगा यहां पर यह क्या होगा 5 pi होगा सीदि सी बात इस 6 pi पे line कैसे बनती है ऐसे बनती है ठीक है 5 pi पे line कैसे बनती है ऐसे बनती है 6 pi से जस्ट थोड़ा सा काम है तो हमने समझ में आ गया कि हाँ पर ही कहीं होना चाहिए बंदा line तो यह यहली line कैसे लिख होगी मैं पर क्या कर रहा है तो मोझा अंसर तो मारा हमेशा-प१ा-भई-धू कि को और एसा भी तो किया जा सकता था कोई धरूए थोड़ी ने हमें इसको ऐसे किया क्या है तो हमने को क्या किया इसको यह कैसा डिख दिया तो 6 pi minus 5 by 3 सही है तो 6 pi minus 5 by 3 कौन से कौद्रन में आ जाएगा तुम देख लो फॉर्थ कौद्रन में आ जाएगा ठीक है फॉर्थ कौद्रन में अगर आ गया इसका मतलब negative sign आ जाएगा तो यहां से कितना जाएगा यह होजएगा minus sign pi by 3 अगया ठीक है और minus अगया अगर यहां पर आ गया तो sign inverse तो minus sign भार फेक ही देता है ठीक है अब तुम देख लो यहां पर यह जो लिखा sign inverse sign pi by 3 जो pi by 3 है वो pi by 2 और minus pi by 2 से बीच में आता है इसका मतलब मैं sign 10 ठीक है तो हमने क्या किया तुम पहले तो यह देखो 10 कितना होता है तो तुम ऐसे देख लो 10 को तुमने क्या किया pi से डिवाइड कर दिया तो कुछ ऐसे आजएगा 3.1 संधिंग आ जाएगा आरा सब्सक्राइगा इसका मतलब मैं 10 को क्या बोल सकता हूं 10 1 संधिंग बर 3.1 रिखाई है तो हमने क्या कि अचलो ऐसे देखा 3 पाई किदर हो गाया हो तो इहां पर होगा तो यहां पर आ बीच में आरा सब्सक्राइग है ठीक है 3.1 आया है इसलिए मुझे पता है कि है पर ही लोकेट होगा अब तुम इसको कैसे लिखोगे इसका स्लोप क्या दिख रहा है तो मैं नेगेटिव तो माइनस ले दी है ठीक है फिर तुम यह से सुचो कि अगर तुम एक्स के जगा यहां पर 3 पाई रखते हो तो यहां का राया पर क्या बंज हैं जाइक का राखोगे यहां पर क्या बन जाएगा माइनस 3 पाइट पर मुझे तया यहीज़ है कि कहा यहाई कि सब्सकों फिर से फ्रेश है तो यहां से तो मैं C की वैलू मिल जाएगी अपने अप चीक है तो जैसे तुम को यह ली लाइन मिल गए तो तुम इसका मतलग ऐसे इसको ऊपन कर सकते हो इस वाले को इस वाले को ऊपन करोगे तो यहां पर ऐसी कुछ आजाएगा कुछ थर्टीवन पॉइंट सम्तिंग आजाएगा ठीवन पॉइंट चलो एट आजाएगा इसे कैसे बोल रहे हैं अरे अभी हमने टैन भाई पाई किया तो कितना था 3.1 लिखा तो टैन हंड्र हो गया तो थर्टीवन ही हो जाएगा और क यहां पर ध्यान देने वाली बात यह है कि अब यहां पर क्या लिखा है 31.8 लिखा है इसका मतलब यह मिट पॉइंट से तो आगे ही रहने वाला यह 31.8 पाई ठीक है इसका मतलब ग्राफ कौन सा आएगा यहली लाइन आ जाएगी यहली लाइन कैसे लिखो कि y is equals to x slope positive है ठी 32 पाई हो जाएगा क्योंकि x को अगर तुम 32 पाई रखते तो y 0 जाना चाहिए ठीक है इसका मतलब यहां पर तुम इसको कैसे ओपन करोगे इसको ऐसे ओपन हो जाएगा 100-32 पाई ठीक है और यह जो आंसर आएगा वो इसके principle range के अंदर आ जाएगा आगे तो फाइन अब आ इसके ग्राफ का काफी यूज करने वाले हैं तो next करते हैं अब next क्या हो गया second y is equals to cos inverse cos x सबसे पर दोमें लिख ली यहां पर x belongs to all real number ठीक है range कितना हो जाएगा cos inverse का 0 से लेके पाई जाता है इसका मतलब यह है जब मैं इसका graph बनाऊंगा x-axis में तो पूरा बनेगा ठीक है और यहां पर सिरो से लेके पाई के बीच में बनेगा यहां पर यह जीरो है इनके बीच में यहां पर कुछ ग्राफ बनने वाला है आ रहा है सब्सक्राइब क्या किया अब मुझे लगता तो इसको चलो बना लिया ऐसे कुछ बनेगा यहां पर इस तरह से बनाया ठीक है ऐसे लाइन खीच दी यहां पर याली लाइन खीच दी याली लाइन यहां पर क्या है पाई के ऊपर नहीं जाएगा जीरो के नीचे नहीं जाएगा ठीक है फिर हमने क्या किया चलो यहां पर लि तुम देख लो जैसे N को अगर मैं जहाँ पर 0 करूँगा तो यहां से कितना जाएगा? Y is equals to plus minus X आजाएगा. अगर plus minus X आजाएगा मतलब दो लाइन बन जाएगी. एक तो ऐसी जाएगी लाइन. ठीक है, पाई अगर रखोगे, जब तक तुम पाई तो मिलता ही रहेगा, कोई दिक्कत नहीं है. ठीक है, जब तक तुम जीरो से लेके पाई रखते रहोगे, तुम जीरो से लेके पाई मिलता रहेगा. यहाली लाइन क्या जाएगी? Y is equals to X हो जाएगी. ठीक है, Y is equals to minus X कैसे बनेगी लाइन? इधर से बन जाएगी ऐसे. ऐसे लाइन आजाएगी तुम्हें आपस? यह कितना जाएगा? Y is equals to minus X हो जाएगी. I hope तुम तुम्हें संच में आ रहे हैं, आपर क्या कर रहे हैं? ठीक है, और इहां पर क्या हो जाएगी? इहां से इस तरह से चल जाएगी the learn dog, कर रहे है तुप इसका पीरेट हो गया यहां पर भी दो टाइप की लाइन देख रही है एक है जिसका जो पॉजिटिव है वन है और एक कितना है माइनस वन है बाकी सारी लाइन को तुम कैसे लिख सकते हो बहुत ईजीली लिख सकते हो यहां पर इस वाली लाइन को किसे लिखोगे यह हो जाएगा y is equals to minus x हो जाएगा pass कहां से कर रहा है यहां से pass कर रहा है ठीक है तो यहां पर कितना जागा plus 2 लिख सकते हैं यहां पर कितना प्लस टूपाई रख दीए आयोग तुम्हें सब्सक्राइब कोई दिक्कत नहीं है बस यहां पर हमने क्या उप्जर किया कुछ भी रखोगे जीरो से लेकर पाई के बीच में ही तुम्हें मिलेगा ठीक है और यहां पर यह क्या है यह फंक्शन प्रियोडिक इसका प्रियर्द कितना है अगें टू पाई है यह फंक्शन इवन फंक्शन और तुम देखके वाइख क्या एंव जित्ने भी ईवन पाई पाई ढाहे है इस यहां पर उपर यह पर जारह से आरुappropri je मैं एसे देख सकते है लिए अव्र जाने में लाइन एसी है और यह गंञे मैं इसी सथरह से है मैं यह से लिए बता रहा हूं जहलो सब्सक्राइब एक एक करने हैं अ Depois one सबस्ट सब्सक्राइब ए JUST कैसे बनाए था एक ऐसे बनाए था एक एक ऐसे बनाना बहुत इजी जिये बनाने में कोई दिक्कत नहीं है ठीक है इस तरह से बनता ही ऐसे बना लिया पर ठीके यहां पर कैसे होगा ऐसेル घए गहांपर यह कैसे हो जाएगा यह पइंट सिना बिस वस्ट का इफ राइट्छ में पर fusion में हमाईनाश को खो पाई था यह चाहए फीन लिखिए लगा माने टental दोब इतनी थिए y is equals to minus x था ठीक है फिर यह लाइन पर कितना हो जाएगा यह जाएगा प्लस टू पाई हो जैगा आ रइसे में लिक नहीं है तो तुम देख लो इसका स्लोव कितना और नेगेटिव तो यहां पर वोगे और पास कहां से कर रहा है सब्ंसक्राइब और विन सब करो रखते हो तो मैनेस मैनेस प्लस हो जएगा ठiga पर मैनस मैनेस प्लस हो जग्या इसे और रट्लैं तो महाता ही है एकह थ्यक्षिया है ट्रयाओ क्या कै लिख दिया एकही कו यह स्यं ऌद आयु मिली ते इस निजब ट्रोड़ कियो थिक द्ञाओ ट्रिव, तूच्शे. ट्रिया आंटाफ ट्राइप असकर जाए है तो त्ञ्वन आइन। कैसे पता चल रहा है तुम देखो ऐसे देख लो इस तरह से याद रख लो जैसे अगर यहां पर यहांपर क्या होगा इवन पर यह इस तरह से वनेगा इस तरह से तक ड़िए ह। जमने में पर क्या कर रहे हैं ओर नवर्स और क्या लिए सकते हैं जैसे for the शाय SN1 ऑल रिए लिबर सरल रियल थहींबर यहां बॉंघर केंज की तना हजाएगा इसका फ़र रेंज था है आपर वाइब लॉंग्स टू जीरो से लेकिए पाइगा आपर क्या करना है ठीक कोशन ले लेता है जैसे अगर मुझे आपर कोशन लेना है तो इसी तरह से मैंने लिया चलो फिर्स्ट मैंने बोल दिया find श्रीक के ऐसे बोल दिया मैंने कॉस शी चुर्ण यहां पर बनाकर देखो इस तरह से बनेगा ऐसे बना दिया ऐसे बना दिया यहां पर यह यहां पर तुमने इसको locate कर लिया तो इसका slope तुम्हें क्या दिख रहा है माइनस एक्स दिखा ठीक है और यहां पर कहां से पास करना चाहिए टू पाई तो हमने क्या क्या प्लस टू पाई कर दिया तो तुम कैसे उपन करोगे यह हो जाएगा यहां से यहां पर क्या जाएगा फाइफ माइनस फाइफ प्लस टू पाई जिससे यह क्या करें जीरो और पाई के बीच में ही रहे इचीज तुम्हें आना चाहिए ठीक है और देख लिते हैं जैसे यहां पर समझे मैं ऐसे लिए कॉस इन्वर्स कॉस चलो टैन बोल दिया तो टैन तो पाई तो 3.1 बोल दिया इसका मतलब हमने लोकेट कर लिया इसको यह हैं लाइं को हैसे लिख वी इस लोक्रण व्हाइघ खूगी एक सब्स्क्राइश रङए थीक है प्लस यहां पर कितना ओग्या four pay हो गया तो यहां से कितना हो गया यह मायनस you सब्सक्राइब कर दिया तो तुम क्या करो इसको डिवाइड कर लो पाई से जैसे 50 बाई पाई ठीक तो यह कितना हो जाएगा कुछ ऐसे हो जाएगा 15.9 हो जाएगा मैं क्या कर रहा है मैं इसको ऐसे कर रहा है जैसा हमाने सिवाइड कर लिशेरा है अब समुन थेल are से लो केट करो 15.9 मतलब यहां पर कितना हो का में लिखा यहां पर 15 पाय होगा तियरी लैन को तुमने कि haallocate कर लो तो भीर ति इतना जैगा सिलोप तुमने नेगेटिव दिखा प्लास यहां करना कितना हो गया 16 ис Michonne कि यहां ही से पास हो रहा है तो इसको तुम कैसे उपन करोगे यह हो जाएगा माइनस ठीक है यह हो जाएगा माइनस 50 प्लस यहां पर कितना हो गया 16 पाई ठीक है अब जितने भी ग्राफ बचें जैसे अभी तो हमने यहां पर कितना हो जाएगा टैन्वाइज इकॉलस टू टॉट इन्वर्स टैनेक्स टीक तबसे निए इसका डोमेंन लिख लें तो टैनेसा डोमेंन क्या होता है ऐसे होता है इडिलांस टू और रिएल नंबर एक्सेट और मल्टीपल अफ़ पाई भाई बाई टू ठीक है को इसको हमने 10 को इदर लिख यहां पर कितना हो जाएगा 10y is equals to 10x हो जाएगा तो यहां से कितना हो जाएगा y is equals to n pi plus x ऐसी तो लिखते हैं आपर n pi plus alpha ठीक है तो यहां पर तुम एक चीज अब्सेट कर सकते हो कि यहां पर एक ही टाइप की लाइन आएगी और सारी लाइन पै 0 2 5 ए f2 की बीच में होना चाहिए और वह दोनों open होना चाहिए ठीक है इसका मतले यहां पर यह swipe uh और यह उता होगा यह ऊपन हो जाएगा यह बूपन हो जाएगा यहां पर क्या लिखा लिखए यह prinus by by 2 ची हां पर कितना जेडा यह पाई फिर अगें यहां पर 3Pi x 2 ओपन हो गया, फिर यह कितना हो जाएगा? 2Pi, उसके यहां पर कितना हो जाएगा? कितना हो जाएगा? minus Pi x 2, this is also open, minus Pi, minus 3pi by 2, यह भी open हो गया, and this is minus 2pi, ठीक है? ठीक है, जितनी भी यहां पर line बननी है, कैसी line बननी है? y is equals to x ही बनेगा कि सबका स्लोप यहां पर कितना है 1 है जैसे अगर मैं यहां पर n को 0 कर देता हूं यहां पर कितना जाएगा y is equals to x यहां पर line कैसे बनेगी इस तरह से बन जाएगी ठीक है यह उपन हो जाएगा मतला नहीं तुम डोमेन में पर ठीक है उसके बाद जैसे अगर तुम यहां पर इसको वहरी कराऊगे तो तुम देख सकते हो सारी पैरलर लाइन से आने वाली है तो हमने क्या कि इसको बना लिए यहां से ओपन से लिके यह उपन यह इस तरह से हो जाएगा यह पाई से ही पास करेगा यह आरा सब्सक्र बढ lavor price & Water ऑने जो जाएगा keeping क्या कि हमने यहां पर भी इसको आपन लिए यहां पर ओपन है इस तरह से चालता जाया। यह यह ँपरn हे ठीक है नेक्स्ट अलेहां पर क्या हजाएगा यह भी उपन हो जाएगा इस तरह से ही जाता रहेगा यहां जाके ठीक अगें यह कितना हो जाएगा एक्स माइनस टू पाई हो जाएगा यहां पर कितना हो जाएगा यह हो जाएगा यह एक्स प्लस पाई हो जाएगा एक्स के जगए माइनस पाई रखोगे तो कट जाएगा यह जीरो आजाएगा सही है यह कितना हो जाएगा यह हो जाएगा यह हो तो यह फन्क्शन भी पेरियोडी है, जिसका पीरिड कितने है, पैय है मलें जो 10x साओ यह चाहिछ का पीरियोड हुरा है, ठीक है, wyddचलोasa हृट, ज Всम रजिगक हे गढूनीहां उर्पइयोडी है और यहां पर क्या harder एकी टाइब की लाइन, ठीक है फाइन तो चलो इसके लिए भी हमनों क्या करते हैं थोड़ा सा लिक लेते हैं